Hey guys how are you all आप सभी को एक प्रॉब्लम आ रही है अपने Admit Card के रिगार्डिंग। आप सभी के Admit Card में इनवैलिड क्रेडेंशियल शो हो रहा है अगर आपका Admit Card Download नहीं हो रहा है। सो, एक तो बहुत बड़ी दिक्कत ये है कि आप सभी के Admit Card Download नहीं हो रहे हैं, साथ ही जिन भी स्टूडेंट्स के और एस्पिरेंट्स के Admit Card Download हो गए हैं बट उनके नेम में या फिर उनके फादर्स नेम में कोई मिस्टेक थी, तो उसके रिगार्डिंग भी इस वीडियो में है। मैं आपको कंप्लीट डिटेल बताऊंगा अभी कि अब क्या अपडेट है और अब आपको क्या करना है। सो, इस वीडियो को पहले आपको एंड तक देखना है और आप अगर अभी हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए, ठीक है। चलिए फिर मैं आपको फटाफट से बता देता हूँ कि इनवैलिड क्रेडेंशियल का मतलब क्या आ रहा है, क्यों हो रहा है वो आपके साथ। तो सबसे पहले फ्रेंड्स ये चीज़ है कि जो आपका फॉर्म नंबर है वो फॉर्म नंबर आप सही नहीं डाल रहे हो। फॉर्म नंबर कहाँ से मिलेगा? तो फॉर्म नंबर आप अपने पोर्टल पे जाओ जहाँ पे आपने Delhi university का जो एप्लीकेशन फॉर्म फिल किया था उसमें लॉगिन करो। लॉगिन करके जाके प्रिंट फॉर्म पे क्लिक करो और वहाँ से अपना फॉर्म डाउनलोड करो और वहाँ पे आपका एक फॉर्म नंबर मेंशन होगा उस पेज पे। उस फॉर्म नंबर को पेस्ट कॉपी करो, then यहाँ पे आके ये जो फॉर्म नंबर आपको शो हो रहा है इस पे पेस्ट कर दो और फिर डेट ऑफ बर्थ आपको पासवर्ड पता ही है। और अब तो वेबसाइट जिस दिन ये अनाउंस हुआ था कि Admit Card आ चुके हैं उस दिन तो काफ़ी ज़्यादा रश था वेबसाइट पे, वेबसाइट अच्छे से वर्क नहीं कर रही थी, बट अब तो अच्छे से वर्क कर रही है। आप इजीली यहाँ पे आके अपना फॉर्म नंबर डालिए और अपना डेट ऑफ बर्थ डालो, आप अच्छे से लॉगिन करो, आपका Admit Card ज़रूर डाउनलोड होगा, ठीक है। अब बात करते हैं कि जिन भी स्टूडेंट के Admit Card में कोई मिस्टेक है तो उनके लिए क्या न्यूज़ है और क्या अपडेट है। सो फ्रेंड्स सबसे पहले आ, मैंने भी काफ़ी सबके रिगार्डिंग के मेल किया मैंने Delhi university को। सो, उस मेल में जो वो सबको मेल कर रहे हैं और फिर मेल आया है, all applicants with incorrect names in the admit card are requested to download it again in the case problem still exists, please mail it at D U N T A twenty at the rate Gmail dot com. ठीक है, आप सभी के जिनके भी मेल Admit Card में कोई मिस्टेक थी वो सब स्टूडेंट अपना Admit Card एक बार दोबारा से जाके जो अभी सेम प्रोसेस जो मैंने वेबसाइट दिखाई, इस वेबसाइट पे आके आपको दोबारा से Admit Card Download करना है। Admit Card Download करके फिर उससे उसमें चेक करना है कि अगर कोई मिस्टेक है तो नहीं। वैसे अब वो करेक्शन कर दी गई है, कोई भी मिस्टेक नहीं है। इन केस अगर वो मिस्टेक पाई जा रही है, अगर आपके केस में है वो मिस्टेक, तो आपको एडमिट वो जो जीमेल आईडी बताई गई है ये वाली D U E T N T A twenty at the rate Gmail dot com पर मेल करना है, ठीक है।
In case the admit card display mother's name and guardian's name in a place of father's name, kindly ignore it. The field will tested as a mother's name and a father's name and a guardian's name. ठीक है, तो आपके नेम में कोई गड़बड़ी नहीं होनी चाहिए, क्योंकि बिकॉज जब आप एग्ज़ाम देने सेंटर पर जाओगे तो जो आपका आईडी प्रूफ होता है उस आईडी प्रूफ को आपके Admit Card से मैच किया जाता है कि आप वही बंदे हो या फिर कोई भी स्टूडेंट हो, एस्पिरेंट हो जिसने एग्जामिनेशन फॉर्म फिल किया है। तो वो बस चेक करने के लिए होता है कि आप ऑथेंटिकेट हो या नहीं, आप कहीं फेक तो नहीं हो, ठीक है। अगर आपके मम्मी पापा के नेम में कोई गड़बड़ है तो कोई नहीं, उसको इग्नोर करो, टोटली इग्नोर कर दो, कोई दिक्कत नहीं है। सो ये एक अपडेट आई है Delhi university की तरफ से। अब आपको करना क्या है कि इस वेबसाइट पे आना है और आपको अपना जो Admit Card है वो दोबारा से लॉगिन करके Download कर लेना है। और आप सभी को बेस्ट विशेज़ हैं मेरी तरफ से, आप सभी का एडमिशन होगा Delhi university में और all the best, best of luck. इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा अपने दोस्तों के साथ और इस लाइक, इस वीडियो को लाइक कीजिए। God bless you all.